हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मेरा नाम है Himanshu Sangwan. आज बहुत दिनों बाद मुलाकात हो रही है, है ना। आज संडे था तो सोचा क्यों ना आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी एक गाइडेंस वीडियो बना दी जाए, है ना, जो आपके लिए बहुत वैल्यूएबल हो। <clears throat> ठीक है, मोस्टली हम पूरे through out the week busy होते हैं, लाइक PEDAGOFY SPECIAL classes चल रही होती हैं, है ना, तो वहाँ पे बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करने में बिजी रहते हैं। अब आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं कैसे आप फर्स्ट अटेम्प्ट में या फिर अगर आपका सेकंड अटेम्प्ट भी है तो आप कैसे DSSSB PRT exam को CRACK या फिर क्लियर कर सकते हैं। और बेसिकली ये मेरा वाला मेथड या फिर जैसे मैंने किया वो वाला मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। और अकॉर्डिंग टू मी ये बेस्ट मेथड है, मेरे पे काम किया, काफ़ी बच्चों पे काम किया और आपके भी काम करेगा, ठीक है। देखो क्या है, जब हम तैयारी स्टार्ट करते हैं ना, जब हम तैयारी स्टार्ट करते हैं तो मेन प्रॉब्लम ये होती है कि सर यही नहीं पता लग रहा तैयारी स्टार्ट कहाँ से करें। हमें यही नहीं पता कि पॉइंट जहाँ से हम तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे हम रेस भागते हैं ना कि रेस कहाँ से भागते हैं, स्टार्टिंग पॉइंट से, तो वो स्टार्टिंग पॉइंट ही नहीं मिल, मिल पाता, ठीक है। देखो अगर आपको ये जानना है कि आपको स्टार्ट कहाँ से करना है तो बेस्ट मेथड है मॉक टेस्ट देने का। मॉक टेस्ट या फिर पीवाईक्यू। जिस दिन तैयारी स्टार्ट कर रहे हो उसी दिन पीवाईक्यू दो या मॉक टेस्ट दो। इससे क्या होगा कि आपको ये पता लग जाएगा कि आपके वीक सब्जेक्ट्स कौन से हैं, स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स कौन से हैं और मीडियम सब्जेक्ट्स कौन से हैं, ठीक है। अब आप बोलोगे सर तैयारी तो है ही नहीं, मॉक टेस्ट में तो नंबर आएंगे नहीं। इस फेज में, स्टार्टिंग के फेज में जब आप तैयारी कर रहे हो और तैयारी करते वक्त आपको अपने मॉक टेस्ट का स्कोर नहीं देखना, ठीक है। यहाँ पे मॉक टेस्ट का स्कोर सेकेंडरी है, प्राइमरी चीज ये है कि हमारे फ्लॉज, हमारी गलतियां, हमारी कमियों को निकालना मॉक टेस्ट में से। प्राइमरी पॉइंट ये होता है मॉक टेस्ट का, ठीक है। उस टाइम लाइक जून जुलाई अगस्त के टाइम में क्या बोलते हैं इसके फॉर्म्स आए थे, शायद मई जून के आसपास फॉर्म्स आए थे। तो मैंने जिस दिन फॉर्म भरा उसी दिन मॉक टेस्ट दे दिया। मॉक टेस्ट में ये पता लगा कि भाई हिमांशु तेरी तो इंग्लिश, मैथ्स और रीजनिंग ठीक है, अच्छी खासी है, ठीक है, उसमें तू ऑलमोस्ट 18 प्लस, 17 प्लस, 16 प्लस, 18 प्लस, मतलब इतना स्कोर आ रहा है, 18 19 20, 18 19 20, इस, इसके हिसाब से स्कोर आ रहा है। तो मैथ अच्छी है और रीजनिंग अच्छी है। अब काम आता है इंग्लिश का, हिंदी का, जीके का। मुझे ये पता लग गया कि यार इंग्लिश हिंदी जीके में, इंग्लिश और हिंदी खासकर में मेरा ऑन एन एवरेज 10 से 12 स्कोर बन रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, मुझे इंग्लिश और हिंदी पे काम करने की ज़रूरत है। उसके बाद जीके, जीके में वही 2 3 4 नंबर, ठीक है। तो ये मुझे पता लग गया कि इंग्लिश हिंदी जीके ये तीन सब्जेक्ट्स निकले मेरे पार्ट ए में से जिसमें मुझे काम करने की ज़रूरत थी, ठीक है। अब काम करने की ज़रूरत थी ये पता लग गया। उसके बाद पार्ट बी, पार्ट बी में आया भाई 100 में से 50-55 के आसपास या 50 ही आए होंगे, ठीक है। तो उधर से मुझे क्या पता लगा कि यार इसमें तो मुझे बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है।
ठीक है, उस टाइम मैंने हिमांशी मैम का ना कोर्स पूरा कर लिया था, डी, उसका DSSSB PEDAGOFY SPECIAL का, बट फिर भी मार्क्स नहीं बन पा रहे थे। क्यों? क्योंकि उस लेवल का कंटेंट मिला ही नहीं था। ठीक है, और भाई सच्चाई बात है, मैं ये नहीं सोच रहा कि मैंने अब कोर्स निकाल दिया या फिर मैं अभी पढ़ा रहा हूँ तो मैं वो उनकी क्या बोलते हैं बुराई कर रहा हूँ, नहीं भाई, ये चीज़ आप लोगों ने फील करी होगी, है ना। लाइक आपने काफ़ी एजुकेटर्स का कोर्स पढ़ा होगा या फिर जो भी किया होगा यार, तो उन मार्क्स नहीं बन पाते, क्यों? क्योंकि उस लेवल की कंटेंट या फिर पढ़ाई नहीं हो पाती है ना। ठीक है, अब देखो क्या है, उसके बाद पता लग गया भाई पेडागोजी, इंग्लिश, हिंदी, जीके। अब इन तीनों चीज़ में काम करने के लिए क्या करना है, देखो अब नेक्स्ट पॉइंट आता है कि अब अगर आपको पता लग गया ना कि भाई आपके किन किन सब्जेक्ट्स में खामियां हैं, दिक्कतें हैं, अब सेकंड मोस्ट पॉइंट ही इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आता है कि आपको मोस्ट एंड रिलायबल रिसोर्सेज ढूंढने हैं। हिंदी कहाँ से करूं, रिलायबल रिसोर्स ढूंढो, ठीक है। इंग्लिश कहाँ से करूं, रिलायबल रिसोर्स ढूंढो, जिसकी वजह से आप अगर हिंदी पढ़ रहे हो तो आपको एटलीस्ट इतना कॉन्फिडेंस हो कि हाँ भाई मैं सही हिंदी पढ़ रहा हूँ, ये सही according to the level of the syllabus है। आप इंग्लिश पढ़ रहे हो तो आपको रिलायबल रिसोर्स ढूंढना है, ठीक है। और जीके के लिए भी सेम, वैसे ही पेडागोजी के लिए सेम, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट क्लियर। पहला कि अगर आपको तैयारी स्टार्ट करनी है तो मॉक टेस्ट देना है। मॉक टेस्ट में हमारी स्कोर नहीं देखना, हमारी कमियां निकलेंगी, कमियां निकलने के बाद हमें अपने, अ, वीक सब्जेक्ट्स पे काम करना है। सेकंड पॉइंट, हमें मोस्ट रिलायबल रिसोर्सेज ढूंढने हैं, ठीक है। उस टाइम पे भाई देखो हिंदी के लिए, हिंदी के लिए अगर आपकी, आप में से किसी की भी हिंदी कमज़ोर है तो कैरियर will pay Arun sir कराते हैं हिंदी में, ठीक है। अरुण सर कराते हैं हिंदी, अरुण सर हिंदी करवाते हैं कैरियर will pay, बहुत ही बेस्ट, अच्छे तरीके की हिंदी, मज़ा आ जाता है, ठीक है, वहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद हिंदी में अगर आपको करने हैं पर्यायवाची, विलोम शब्द और मुहावरे, लोकोक्तियाँ, ये सारी आप आदित्य पब्लिकेशन की बुक से कर सकते हैं, ठीक है। वो ब्लू बुक आती है वस्तुनिष्ठ हिंदी करके, वहाँ से कर सकते हैं, वहाँ से अच्छी खासी उसकी प्रैक्टिस हो जाती है और वो बेस्ट बुक है। उसके बाद इंग्लिश, फिर मैंने इंग्लिश देखा यार, इंग्लिश के रिसोर्सेज, फिर मैंने देखा यार इंग्लिश में तो ना सिलेबस ही बहुत फैला हुआ है, मैं रूल्स पढ़ भी लिए तब भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे। तो उसके लिए बेस्ट मैंने क्या किया, मैंने टॉप हंड्रेड या वन ट्वेंटी रूल्स कर लिए, क्योंकि एट द एंड क्या चाहिए, एट द एंड ये चाहिए मुझे क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, और मुझे वो हंड्रेड एक सौ बीस रूल करने के बाद मेरे से एरर्स सॉल्व हो पा रहे थे, वो मैंने कर लिए, ठीक है। उसके बाद वोकैब का रिलायबल सोर्स, अगर आपको वोकैब पढ़ के याद हो जाती है तो आप नीतू मैम की बुक या फिर ब्लैक बुक ले सकते हैं। बट अगर आपको पढ़ के याद नहीं होती तो आप ऑनलाइन किसी भी अपने जो भी आपको बेस्ट टीचर लगता है उसकी क्लासेस ले सकते हैं इंग्लिश में वोकैबुलरी के लिए, ठीक है। तो इंग्लिश में तो सिर्फ आपको दो ही चीज़ चाहिए, इंग्लिश में आपको अच्छे नंबर लाने के लिए बस दो ही चीज़ चाहिए, एक तो वोकैब, वोकैब में ईडियम फ्रेजेस भी आ जाएंगे, सिनोनिम एंटोनिम भी आ जाएंगे, ठीक है। और सेकंड एरर्स की पहचान होना, एरर्स में फिल इन द ब्लैंक्स, ये सारी चीज़ें, P, P Q R S, वो सारी चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तो इन चीज़ों पे मैंने काम कर लिया।
उसके बाद रीजनिंग जीके मैंने देखा कि भाई करंट करूंगा तो करंट तो एट the end मुझे नहीं पता कितने मार्क्स आएगी, क्यों ना मैं जीके के ऐसे टॉपिक्स कर लूँ जो कि अच्छे खासे हैं और आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या किया, स्टैटिक जो जीके है, स्टैटिक जीके है like rivers, dams, dances, festivals, है ना, इन सबको एक लिस्ट बना के इन सबको डेली हफ्ते में एक दो बार करना स्टार्ट कर दिया, जिसकी वजह से धीरे धीरे मेरा जो स्कोर था जीके में वो दो से तीन से लेके पाँच छः सात आठ बनने लग गया था, ठीक है। तो ये चीज़, तो ये तो हुआ हिंदी इंग्लिश जीके का काम। उसके बाद क्या आता है, उसके बाद आती है क्या, पार्ट बी, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके लिए मैं कोई कॉम्प्रोमाइज करना नहीं चाह रहा था, तो अब की बार मैंने कोई कोर्स ना लेते हुए, क्योंकि मुझे आइडिया हो गया था कि भाई जो इस लेवल के कोर्सेज हैं मार्केट में फ़िलहाल उस टाइम पे, तो वो अप टू the mark नहीं थे, ठीक है। तो अब मैंने एन आई एस करनी स्टार्ट करी, एन आई एस पाँच सौ दो, पाँच सौ छः, पाँच सौ सात, फिर सारी सारी धीरे धीरे करके मैंने सारी एन आई एस पढ़ डाली, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, इससे मेरा अच्छा खासा स्कोर बूस्ट होगा, जहां मेरे पचास पचपन बन रहे थे, अब धीरे धीरे मेरा स्कोर एट the end जैसे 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 मैंने एन आई एस एक दो बार कर ली थी, रिवाइज कर ली थी, तो मेरा स्कोर वहाँ पे सेवेंटी, सेवेंटी फाइव, एट्टी के आसपास आना स्टार्ट हो गया था, ठीक है। तो आई बात समझ में क्या? और लास्ट, लास्ट जो चीज़ है, फर्स्ट बताया मैंने मॉक टेस्ट देना, सेकंड क्या बताया मैंने, मोस्ट रिलायबल रिसोर्सेज ढूंढना। फर्स्ट मॉक टेस्ट जब हम देंगे उसमें हम अपने वीक सब्जेक्ट, स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स को आइडेंटिफाई करेंगे। सेकंड स्टेप में हम उनको रिलायबल रिसोर्सेज से कवर करके सिलेबस कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और थर्ड, जो थर्ड स्टेप है उसमें हम फिर से मॉक टेस्ट देंगे कि जो हमने लर्निंग करी है, जो हमने, जिस रिलायबल रिसोर्स से हमने पढ़ने का ट्राई किया है, क्या वो सही में सही है, मार्क्स बढ़े हैं कि नहीं बढ़े, ठीक है। तो यही तीन Steps बहुत काफ़ी है आपको अपना DSSSB PRT exam clear करना कराने के लिए, ठीक है। फिर यही साइकिल चलती रहेगी। फॉर एग्जांपल हमने third mock test, third step में मॉक टेस्ट दिया, उसके बाद फिर से आप फर्स्ट स्टेप में आ जाओगे, फिर जो आपने मॉक टेस्ट दिया उसको फिर से आइडेंटिफाई करोगे भाई इसमें अब मेरे कौन से वीक सब्जेक्ट्स रह गए या फिर वीक टॉपिक्स कौन से रह गए, फिर उसको करेंगे, फिर फिर से मॉक टेस्ट देंगे। तो ये जो साइकिल चलती रहेगी ना, आप खुद देखना आपका स्कोर कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगा धीरे धीरे करते करते, ठीक है। तो ये चीज़ थी। और अगर आप में से देखो, पता है क्या होता है कि एक तो ये होता है कि यार हम पढ़ रहे हैं, क्या ये सच में आएगा कि नहीं आएगा। मेरी बात मानो, अगर आप रिलायबल रिसोर्सेज से पढ़ रहे हो ना, जो कि बिल्कुल मतलब अप टू the mark है, अप टू the level है, तो यकीन मानो सारी चीज़ें आपके काम आएंगी, ठीक है। और बस यही था आज की इस वीडियो में, ठीक है। अगर हम बहुत ही अच्छे तरीके से पेडागोजी का part B, sorry part B जो सौ मार्क्स का है, बहुत ही डिटेल में बहुत ही अच्छे तरीके से कवर कर रहे हैं, है ना। और, और अगर आप में से किसी को उस PEDAGOFY SPECIAL में ज्वाइन होना है तो आप टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां जाके ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे साथ तैयारी में जुड़ सके हैं, जुड़ सकते हैं, ठीक है। और ये जो पेडागोजी जो कोर्स है ना, ये उस चीज़ का solution है कि यार जो मार्केट में लेवल नहीं प्रोवाइड किया जा रहा उस चीज़ का बस एक solution है, ठीक है, जो मैंने अपने टाइम पे फील करी या फिर आपने पिछले टाइम अगर आपने पिछला PRT एग्जाम दिया हो तो आपने भी उस टाइम पे फील करी होगी यार जो टीचर ने पढ़ा तो दिया बट क्वेश्चन तो अभी भी सॉल्व नहीं हो रहे हैं, है ना, तो उस चीज़ का solution है, ठीक है। तो बस अगर आपको हमारे साथ जुड़ना है तो आप नीचे टेलीग्राम में दिए हुए लिंक के साथ जुड़ सकते हैं और वहाँ जाके, वहाँ जाके आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, ठीक है। आपसे मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। सभी को शुभकामनाएं और अपनी तैयारी पूरी ढंग से अच्छे तरीके से करते रहिए ताकि आपका दिल, आपका मन प्लस घर वालों का दिल और मन अत्यंत खुशी से भर जाए, ठीक है। Thank you so much for having me.